पार्ट वन में हमने google analytics में ड्यूरेशन गोल बनाना सीखा था और इसके साथ हमने ये भी जाना था कि google analytics के गोल्स को हम ट्रैक कैसे कर सकते हैं, मतलब कितने यूज़र उस गोल पे आए, कितने गोल कंप्लीट हुए हमारे, कहाँ से गोल कंप्लीट हुए, इन सबको हमने ट्रैक करना भी जाना था फर्स्ट पार्ट में। आज उसी वीडियो को हम कंटिन्यू करेंगे जो कि पार्ट टू है, जिसमें हम जानेंगे तीन नई चीज़ें। सबसे पहले हम इस वीडियो में जानेंगे कि हम google analytics और google ads को कैसे कनेक्ट कर सकते हैं या लिंक कर सकते हैं। सेकंड, हम ये देखेंगे कि पेज सेशन गोल क्या होता है और हम उसको कैसे बना सकते हैं। और थर्ड मोस्ट इम्पोर्टेंट, जिस पर ये वीडियो है, google analytics के गोल्स को Google Ads में इंपोर्ट करना। ये तीन चीज़ें हम सीखने वाले हैं इस वीडियो के अंदर स्टेप बाय स्टेप। तो लास्ट तक वीडियो को देखिए अगर आप सीखना चाहते हैं ठीक से google analytics को और Google Ads को लिंक करना, सेशन गोल बनाना और गोल्स को इंपोर्ट करना। चलो फिर शुरू करते हैं प्रैक्टिकली करना। हेलो दोस्तों, मैं हूं shiva bhasin और आप देख रहे हैं Digital Buddy India. अगर आपने Digital Buddy India को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लो, क्योंकि आप सीखने वाले हो completely free digital marketing courses. Already हमारे दो कोर्सेज चल रहे हैं, Facebook ads and Google ads, जिसकी प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। और मेक श्योर करें आप एक भी वीडियो मिस ना करें, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप मैं आपको Digital Marketing सिखा रहा हूँ। चलो फिर वापस आते हैं टॉपिक पे। आप सबसे पहले आपको लॉगिन करना है Google Ads और google Analytics को। हमने दोनों को ही ओपन किया हुआ है। अब आपको आना है Google Ads में और हम क्लिक करेंगे टूल्स एंड सेटिंग में, क्योंकि हमें सबसे पहले लिंक करना पड़ेगा Google Ads को और google Analytics को। और इसके बाद आपको जाना है, ये आप देख रहे हैं लिंक अकाउंट सेटअप के अंदर आएगा ये, इस पे आपको क्लिक करना है। ये हमने ऑलरेडी लिंक किया हुआ है, पहले हम इसे डी लिंक कर देते हैं, अनलिंक कर देते हैं, उसके बाद हम दोबारा से लिंक करके आपको दिखाएंगे। हम क्लिक करेंगे मैनेज एंड लिंक पे और यहाँ से करेंगे इसे अनलिंक। यहाँ से क्लिक करेंगे अनलिंक पे। अब Google Ads और Google Analytics अनलिंक हो चुका है, इसको हम क्रॉस चेक करते हैं एक बार। टूल्स एंड सेटिंग में आपको वापस आना है और जाना है लिंक अकाउंट में। अब देख रहे हैं अब google analytics हमारा हट चुका है और अब हमारा यूट्यूब चैनल ही लिंक है सिर्फ। अब हम दोबारा से लिंक करेंगे इसको। अब एक ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे google analytics का, इसमें एक साइड में एक ऑप्शन है राइट साइड में डिटेल्स का, आपको इस पर क्लिक करना है। अब आपको क्लिक करना है लिंक पे। पहले आप आईडी मैच कर लेंगे आपकी, जो google analytics की आईडी है ना, one six eight seven five two five seven one, ये आईडी हम पहले google analytics में चेक कर लेंगे हमारी मैच हो रही है आईडी की नहीं हो रही मैच।
और हमें आईडी कहाँ से मिलेगी google analytics में? आपको जाना पड़ेगा एडमिन में। आप जब लॉगिन करेंगे ना google analytics को, इस डैशबोर्ड पे आ जाएंगे। आपको जाना पड़ेगा एडमिन में। क्लिक किया हमने एडमिन पे, यहाँ से आप ऑप्शन देख रहे हैं। अब जैसे अकाउंट में अकाउंट को सिलेक्ट करेंगे अपने और प्रॉपर्टी को सिलेक्ट करेंगे, और प्रॉपर्टी में ही एक ऑप्शन आता है ट्रैकिंग इन्फो, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से क्लिक करना है ट्रैकिंग कोड पे। ये आपकी ट्रैकिंग आईडी। अब इसको मैच करना है आपको जो Google Ads में शो हो रही है और google analytics में जो आईडी आपकी सेम होनी चाहिए दोनों। हम चेक कर लेते हैं one six eight seven five two five seven one, और यही आईडी हमारी Google Ads में शो हो रही है। क्रॉस वेरीफाई हम कर चुके हैं, तो अब हम कर लेते हैं इसको लिंक। क्लिक किया हमने लिंक पे, यहाँ से इसको ऑन कर देते हैं, इसको भी ऑन कर देते हैं और यहाँ से कर देते हैं इसको सेव। आपका अकाउंट हो चुका है लिंक। और अगर आप इसको फिर से चेक करेंगे ना टूल्स एंड सेटिंग में जाके और लिंक अकाउंट में, तो आपको शो हो जाएगा लिंक में। ये देख रहे हैं आप google analytics link शो हो रहा है यहाँ पर, तो इसका मतलब हमारा लिंक हो चुका है google analytics. अब आते हैं हम दूसरे स्टेप पे, जिसमें हमें पेज सेशन गोल बनाना है। तो हम आएंगे google analytics में, यहाँ से आपको अकाउंट चूज करना है, अपना प्रॉपर्टी चूज करनी है और प्रॉपर्टी में ही आपको प्रॉपर्टी के आगे मिलता है आपको व्यू, और व्यू के अंदर आता है गोल्स का सेक्शन। क्लिक करना है आपको गोल्स पे। पहले मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि जो सेशन गोल होता है, पेज सेशन गोल क्या होता है वो। इसके लिए हम एक वेबसाइट ओपन करते हैं। मान लेते हैं ये हमारी वेबसाइट का फ्रंट पेज है, होम पेज। एक यूजर आया हमारी वेबसाइट पे, वो सबसे पहले आया हमारे होम पेज पे, उसके बाद गया वो हमारी सर्विस पेज पे, क्योंकि वो सर्विस चेक करना चाहता था हमारी। उसके बाद आया वो कॉन्टैक्ट अस पेज पे, तो उसने कितने सेशन कंप्लीट कर लिए, तीन सेशन। वो होम पेज पे आया, सर्विस पेज पे आया, कॉन्टैक्ट अस पे आया। तो अब हम इसके लिए गोल बना सकते हैं एनालिटिक में और उसको ट्रैक कर सकते हैं कितने गोल कंप्लीट हो रहे हैं और क्या पाथ है हमारे गोल का। तो इसके लिए हम गोल बनाते हैं, एनालिटिक में वापस आते हैं और यहाँ से आपको क्लिक करना है न्यू गोल पे, और यहाँ से आपको जाना है कस्टम में, और यहाँ से करेंगे कंटिन्यू। यहाँ पे गोल का हम एक नाम दे देते हैं, थ्री पेजेस सेशन दे देते हैं गोल का नाम। ऑलरेडी हम बना चुके हैं इसलिए हम एक न्यू नाम दे देते हैं इसको, हम लास्ट में न्यू डाल देते हैं इसके। और यहाँ से आपको क्लिक करना है पेजेस पे और स्क्रीन पर सेशन पे। ड्यूरेशन गोल ऑलरेडी हम बना चुके हैं, अगर आपको ड्यूरेशन गोल बनाना नहीं आता तो आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा, आप देख सकते हैं और सीख सकते हैं। हमने क्लिक किया पेजेस सेशन पर और यहाँ से किया हमने कंटिन्यू।
अब यहाँ पे आपको पेजेस डालने पड़ेंगे, कितने पेजेस के लिए आप गोल बनाना चाहते हैं। हम बनाना चाहते हैं 3 पेजेस या उससे ऊपर की विजिट होती है तो उसके लिए गोल बन जाए। और यहाँ पर आप वैल्यू देंगे एक गोल को, ये ऑप्शनल है, आप दे भी सकते हैं नहीं भी दे सकते। तो हम एक वैल्यू दे ही देते हैं इसको, एक डॉलर दे देते हैं हम। और यहाँ से करते हैं वेरीफाई दिस गोल, मतलब कितनी एक्टिविटी पास्ट में हो चुकी है हमारे इस गोल में। आप देख रहे हैं 45.45 जो कन्वर्जन रेट है ये आ रहा है इस गोल का, मतलब काफ़ी बार ये हिट हो चुका है ये गोल हमारी जो वेबसाइट है उस पर। मतलब अगर 100 कस्टमर हमारी वेबसाइट पे आ रहे हैं तो 45% ऐसे कस्टमर हैं जो हमारे 3 पेजेस विजिट कर रहे हैं। इसका मीनिंग ये है। यहाँ से करना है आपको सेव। आपका गोल हो चुका है रेडी। ये हमने बनाया अभी 3 पेजेस सेशन न्यू, और इसको आप ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं ऑफ करना, रिकॉर्ड नहीं करना उस गोल को, तो आप ऑफ भी कर सकते हैं इसको। तो ये तो हो गई गोल्स की बात। अब आते हैं हम इस वीडियो के थर्ड पार्ट पे, जिसमें हम इंपोर्ट करेंगे इन गोल्स को Google Ads में अपने। तो हमें वापस आना पड़ेगा Google Ads में, और यहाँ से क्लिक करना होगा आपको टूल्स एंड सेटिंग में, और यहाँ से मेजरमेंट में एक ऑप्शन आ रहा है ना कन्वर्जन्स का, इस पर आप क्लिक करेंगे और जितने भी कन्वर्जन होंगे आपके शो हो जाएंगे यहाँ पर। यहाँ से हमें क्लिक करना है न्यू कन्वर्जन एक्शन पे, और यहाँ पे हमें Google Ads 4 ऑप्शन देता है कन्वर्जन्स बनाने के लिए। वेबसाइट से हम सीख चुके हैं वेबसाइट से हमें कन्वर्जन्स कैसे बनाते हैं। अगर आपको नहीं आता वेबसाइट के थ्रू कन्वर्जन्स बनाना तो आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा, आप देख सकते हैं इस वीडियो के बाद उस वीडियो को। आज हम इंपोर्ट करने वाले हैं तो हम क्लिक करते हैं इंपोर्ट पर, और यहाँ से आते हैं हम google analytics पे, और यहाँ से करते हैं इसको कंटिन्यू। अब हमारे जितने भी गोल हो गए ना google Analytics में, वो यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो हम ऐसा करते हैं सबको इंपोर्ट कर लेते हैं, सेलेक्ट किया हमने सबको और यहाँ से किया इंपोर्ट एंड कंटिन्यू, और यहाँ से करते हैं इसको डन। अब सारे गोल आपके यहाँ पे शो हो जाएंगे। ये दे रहे हैं कॉन्टैक्ट अस का यहाँ पे शो हो रहा है, यहाँ पे सोर्स भी शो होता है। सोर्स इसका क्या है, Google Analytics. 4 pages session का एक हमने बनाया था गोल, उसका भी सोर्स क्या है, Google Analytics. एक हमने जो सबसे लेटेस्ट बनाया है वो कुछ टाइम बाद शो होगा, मतलब 1 डे का टाइम लग जाएगा उसको शो होने में, फिर उसको हम इंपोर्ट कर सकते हैं। तो ऐसे बनाते हैं गोल्स और उनको इंपोर्ट करते हैं Google Ads में। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching this video. Bye bye, take care.